नमस्कार, the news post देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ आदित्य। देश में पांच चरण का जो मतदान है वह पूरा हो चुका है। अब छठे चरण में रांची में मतदान होना है। रांची के साथ ही और तीन जिलों में मतदान होगा, जिसमें जमशेदपुर, धनबाद और गिरिडीह शामिल है। ऐसे में हम जनता की राय जान रहे हैं और जान रहे हैं कि जनता इस बार किसे सरकार बनाने वाली है। इस वक्त हम मौजूद हैं रांची के काटीटाड़ के तारूब गांव में। जब हमारी टीम इस गांव में प्रवेश कर रही थी तो सड़कों की जो हाल थी वह अपने आप ही बताने को लिए काफ़ी थी कि इस गांव का विकास क्या है और कहां तक इस गांव में विकास हुई है। ऐसे में हम जानेंगे कि यहाँ पे कोई सांसद प्रत्याशी आए हैं कि नहीं आए हैं। चलिए जुड़ते हैं सीधे लोगों से और जानते हैं कि इनकी क्या-क्या समस्याएं हैं। नेताजी आते हैं?
आते हैं।
कौन कौन?
सभी नेता आते हैं।
तो किसको दे रहे हैं इस बार लोकसभा का चुनाव में?
सर अभी तो मतलब अपना मतदान उन्हीं को देना चाहिए जो आगे की ओर बढ़ा रहा है कदम। तो हम लोग पेयजल और क्या बोलेंगे मतलब स्वच्छ विभाग विभाग से मतलब पहले औरत लोग बाहर जाती थी खुले में शौच करने, लेकिन अभी तो सब कुछ घर घर आ गया है, तो हम लोग तो मोदी जी को ही देंगे।
तो सांसद जी क्या क्या किए हैं यहाँ पे अभी?
सांसद को तो हमको नहीं पता, लेकिन उन, उनके थ्रू काम हुआ है। सांसद जी को हम भी नहीं देखे हैं आज तक तारूप में।
आप भी नहीं देखे हैं सांसद जी को?
हम तो नया नया शादी होके आया है तो हम तो नहीं देखे हैं।
तो क्या क्या गांव में चेंज हुआ है अभी तक दस साल में, इस दस साल में?
पेयजल की पहले ये थी कमी थी तो अभी घर घर नल जल लग गया है तो अभी किसी को परेशानी नहीं होती है। सभी को घर में जल मिल रहा है और फिर बाथरूम वगैरह सब कुछ बिजली का भी कोई अभाव नहीं है।
सिर्फ सड़क का।
सड़क का अभाव बस है हमारे गाँव में हाँ।
सड़क क्या अभाव है? ना, नाम क्या आपका? नाम क्या है?
ललिता देवी।
कब से यहाँ पे?
हम यहाँ से पंद्रह साल से।
पंद्रह साल में अभी तक कितना विकास हुआ इस गांव में?
बहुत विकास हुआ है।
विकास हो गया है,
सिर्फ हाँ विकास हुआ है। यहाँ सब बाहर जाते थे, पानी का ही दिक्कत था, लेकिन अभी सब कुछ है। और यहाँ का विधायक नवीन भैया के चुनाव हो मतलब होने से बहुत बदलाव हुआ है। हम लोग को घर से बाहर निकलने का मौका मिला।
लेकिन अभी तो विधानसभा नहीं, अभी तो लोकसभा का चुनाव है। तो सांसद जी आते हैं?
लोकसभा है लेकिन उन लोग का काम हाँ सांसद जी भी आए हैं और वो।
सांसद जी एक दिन भी नहीं आए हैं?
ना एक दिन भी नहीं आया है।
एक बार भी आप लोग का शुद्ध लेने पहुंचे ही नहीं है।
नहीं।
रोड का जो हाल है गांव में, गांव से अगर हम आ रहे हैं अभी शहर से तो सब रास्ता ठीक है, जैसे ही आपके गांव में प्रवेश कर रहे हैं रोड एकदम गड्ढा गुड्ढी।
हाँ वो तो है ही है जो देखे तो आप देखबे किए।
हाँ,
और ये सरकार भी साल कभी तो आवे नहीं किया तो क्या जानेगा है कि क्या स्थिति है नहीं है तो।
तो मतलब आप सांसद जी के पास पहुंचे भी नहीं थे एक बार भी कि बताने के लिए कि गांव में ये समस्या है, नेताजी दूर कर दीजिए।
उसको अथी है तो वो नहीं आएगा तो हम लोग उसके पास जाएंगे बताइए। जब उसको है तो वो भी तो आना चाहिए ना।
तो वोट में किसकी और आप दे रहे हैं अभी वोट में?
नहीं देखिए जो भी है तो केंद्र का सरकार है तो बीजेपी का हम लोग देंगे।
मोदी जी को ही दीजिएगा।
हाँ मगर बात है कि पार्टी में जो है तो अब क्या कीजिएगा, मगर वो तो देखना है कभी नहीं आया है ना।
सही बोल रहे हैं।
हाँ सही बोल रहे हैं।
क्या कारण क्या है?
कारण जब मतलब इलेक्शन होता है तब सब कोई आता है बाकी टाइम तो सब अब चल जाता बाहर।
बाहर चल जाता, बाहर क्या रोजगार?
रोज़गार मतलब कुछ वैसे मतलब रोड रोड तो बनाने हैं मतलब पहले बोले थे कि रोड बनेगा फिर अभी तक रोड नहीं बना। जब इलेक्शन आ रहा तब आ रहा है पार्टी की ये यहाँ दो वोट यहाँ दो वोट पलना ढेकना मतलब क्या करे।
पार्टी आ रहा है, नेताजी पहुंच रहे हैं कि नहीं?
नेताजी कल परसों मतलब आते अभी आ रहे बाकी टाइम नहीं आते।
एक बार भी नहीं।
एक बार में बस इलेक्शन हो रहा तो आ रहे और नहीं हो रहा तो नहीं आ रहे बस सिंपल।
आप क्या करते हैं अभी?
अभी तो हम स्टूडेंट है।
क्या पढ़ाई करते हैं?
अभी तो मैट्रिक लिखे हैं।
मैट्रिक।
हाँ।
तो ट्वेल्थ के लिए क्या यहाँ पे गांव में व्यवस्था है?
नहीं गांव में तो व्यवस्था नहीं है एट तक है ये गवर्नमेंट स्कूल में बाकी तो कुछ नहीं है यहाँ।
तो ट्वेल्थ में कहाँ पढ़ाई कीजिएगा?
ट्वेल्थ में अभी तो कॉलेज जाएंगे रांची गोस्सनर कॉलेज हाँ।
रांची। तो नेताजी से कभी आए हैं तो कभी मतलब बोले नहीं है कि गांव में भी कुछ सुविधा दे दीजिए कि हम लोग पढ़ाई वढ़ाई कर ले?
बोले नहीं वो आते हैं और तुरंत ज़्यादा रुकते नहीं है और अपने भाषण देते हैं और भाग जाते हैं। जाके मतलब जनता को बोलने का टाइम ही नहीं देते। वैसे बात है।
तो कांग्रेस अपने प्रत्याशी युवा को खड़ा की है, पता है ना कांग्रेस किसको खड़ा की है?
कांग्रेस हाँ।
यशस्विनी सहाय जी को। तो यशस्विनी सहाय को पहली बार मौका मिला है, तो क्या लगता है ठीक करेंगी काम?
वो तो पता नहीं बाकी मतलब जब अ, किसी कोई भी इलेक्शन लड़ता है ना तो वो तो बोलता है कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे फिर जब बन जाता है ना उसके बाद तो भाड़ में जाए जनता को कुछ भी ऐसे हो जाता है समझ रहे हैं? हाँ।
तो आपके गांव में केवल जो है सड़क का ही दिक्कत है, बाकी सब ठीक है?
सड़क का ही दिक्कत है हाँ। सड़क सड़क का ही पूरा दिक्कत है फुल एकदम। आज तो मतलब सात आठ साल हो रहा होगा सड़क सड़क वैसा ही अभी तक।
सात आठ साल से
हम्म, मतलब थोड़ा बना था उसके बाद मतलब वैसे काम चलाओ रोड बना था उसके बाद तुरंत ही ख़राब हो गया था। ऐसा सड़क है हाँ।
से हैं इस गांव में?
हम हम सब दिन से हमर जन्म करम ही है।
जन्म कर्म ये हुआ है तो भी गांव का गांव का कुछ विकास हुआ है?
गाँव ना ना।
कुछ नहीं। लाइट समस्या जो आपका दिन भर का जो है बिजली पानी सड़क
बिजली पानी चलत है अब सड़क उड़क तो अथिए न है सब बिगड़ल है।
और घर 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 मिला है सरकार से?
नहीं ना कहियो नहीं हम इनके घर मिल है।
घर भी नहीं मिला है? काहे? तो आप आवेदन नहीं दिए हैं पंचायत में?
ना दै हियै दै हियै हाँ।
क्या बोला नगर पंचायत वाला?
अब उ कह दिलै हम लिखा दही कुछ नहीं।
आप अब इसी गांव के हैं?
बगल गांव के हैं।
तो अब ये जो लोकसभा का चुनाव होगा किसे मतलब किसके ऊपर आपका रुझान ज़्यादा है, भाजपा या कांग्रेस?
हम लोग का तो रुझान कांग्रेस पर है।
कारण क्या है?
कारण क्या है? कारण यही है कि दो टर्म हम लोग बीजेपी को देख लिए और मुद्दा ये है कि संजय सेठ हैं, वो बाहरी हैं और ये लोकल हैं, इसलिए हम लोग इसी में ज़्यादा फोकस कर रहे हैं।
संजय सेठ जब से जीते हैं दस सालों में, इन दस सालों में इस गांव में आए हैं कि नहीं आए एक बार भी?
नहीं, इस गांव के बारे में पता नहीं है, मगर मेरे गांव तो नहीं गए हैं।
सही बोल रहे थे।
हाँ, मेरे गांव नहीं गए हैं।
आपके गांव?
मेरा गांव भी नहीं आया है, बल्कि वो कोई गांव को देखबो नहीं किया है।
गांव को देखे ही नहीं।
देखबे नहीं किया है। वो तो आंधी था जो जीत गया है।
इस बार का आंधी में क्या लगता है, जीतेंगे कि नहीं?
तीन साल का आंधी ने वो चला गया हवा में।
कितना चलेगा?
तीसरा नंबर में रहेगा बीजेपी।
बीजेपी तीसरे नंबर पे है। तो दूसरे नंबर पे और पहले नंबर देवेंद्र महतो।
देवेंद्र देवेंद्र महतो। देवेंद्र महतो।
देवेंद्र महतो जो है अभी युवा हैं, है ना? कांग्रेस प्रत्याशी यशस्विनी जी युवा हैं।
हेलमेट टापू झारखंड का वासी है, झारखंड का मिट्टी से पैदा हुआ है, हम लोग का भाई है, हम लोग तो उन्हीं को वोट देंगे।
रहे थे तो रोड की हालत जो थी गांव से उधर ठीक थी, गांव के इधर आते ही जो है विकास और सड़क जो मूलभूत सुविधाएं हैं आपकी वो गायब हो चुकी है, तो उसको लेके कुछ बोले हैं सांसद जी?
हाँ हाँ। नहीं, सांसद जी नहीं बोले हैं, बल्कि इससे पहले जो रघुवर सरकार था ना बीजेपी का, वो रोड का और बिजली का वो काम किए हैं रघुवर। जिस समय मुख्यमंत्री थे उस समय वो ज़बरदस्त रोड और बिजली का काम किए हैं।
तो संजय सेठ जी इस दस साल में आए भी नहीं है क्या?
नहीं, मैं
देखबो नहीं किया है गाँवों, बहुत गांव को नहीं देखा है, तो बहुत गांव को नहीं देखा है। और सुबोध कांत है कि हर गांव में चप्पा चप्पा में उसका प्रचार है, उसको सब चिंता है।
और जो है महंगाई, महंगाई पे क्या बोलिएगा?
महंगाई तो सब चरम पर है। देख रहे हैं कि आप गैस का दाम देख रहे हैं, कहाँ चार पाँच सौ रुपये मिलता था, अभी ग्यारह बारह सौ रुपया मिल रहा है।
बारह सौ बारह सौ
और बहुत तरह का महंगाई है, अब क्या बोलें, अब जान ही रहे हैं, मार्केट में आप भी हैं, हम भी हैं।
और बेरोजगारी पे क्या बोलिएगा? बेरोजगारी एक मुद्दा है कि नहीं लोकसभा के चुनाव में?
बहुत बहुत बड़ा मुद्दा है बेरोजगारी और महंगाई। इन्होंने प्राइवेट जितना कंपनियां था सबको बंद करा दिया। वहाँ जो वर्कर खटता था वो सब बेरोजगार हो गया है। हम लोग खुद बेरोजगार हो गए हैं। हम लोग हम लोग का ठेकेदारी का काम था वो सब खत्म हो गया।
क्या काम करते थे आप?
छोटा मोटा जितना ठेकेदार था वो सब खत्म हो गया।
मोदी जी तो बोले हैं कि चार जून के बाद से काम ज़्यादा बढ़ने वाला है, सड़क काम।
जुमलाबाजी सरकार है, जुमला है। इन्होंने बहुत बोला लेकिन सब इनका झूठा निकला है। कोर्ट हो कहीं को कोई सच्चाई नहीं निकला, एक भी सच्चाई इनके पास नहीं। खाली हिंदू मुस्लिम मार मस्जिद इंडिया पाकिस्तान, इसके अलावा और कोई अभी मुद्दा नहीं।
जैसा कि आपने सुना कि यहाँ की जनता है जो बोल रही है कि 10 साल से यहाँ की सड़क हाल है ख़राब है, लेकिन सांसद जी जो है इस गांव में एक बार भी दर्शन देने नहीं आते हैं। फिलहाल बस इतना ही। The news post में अपने सहयोगी संतोष के साथ आदित्य, the news post, Ranchi.